हरो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आशा करता हूँ कि आप लोग अभी जहां होंगे सेफ होंगे दोस्तों आज की कहानी मेक्सिको से है मेक्सिका को एक गाउं से है जिसका नाम यर्वा है वहाँ पर एक लड़की जाती है मैकडेलन सॉलिस के नाम की और उस गाउं में जाते ही यह लड़की उस गाव में पूरा कतलया मचा देती है। इसे लोग उस टाइम the high princess of blood बोलते थे। क्योंकि वो जिस बंदे को मारती थी या जिस बंदी को मारती थी वो उसको मार के उसका खून ही पी जाया करती थी। यह घटना 1962 की है। जोस्तों कहानी सुरू होने से पहले अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का लाल बटन दबादे हमारी वीडियो को लाइक कर दे और एक कमेंट कर दे कि आपको कहानी कैसे लगी है। इसका जन्म टमालिपस 1947 में हुआ था। ये बहुत ही गरीब फैमिली को बिलॉंग करती थी और इसकी फैमिली भी बहुत ही dysfunctional थी। वह बहुत ही yearly ऐसे prostitution के धंदे में आ गई थी। और उसका जो भाई था उसका पिम था। उसका नाम एलाजार था। तो वह high-pristress of blood कैसे बनी आये इसके बारे में जानते हैं। ये बात late 96-2 की है। जब दो भाई बहुत बड़े स्कैमर अवल दरजय वाले स्कैमर जिनका नाम होता है Santos Hernandez और एक का नाम होता है Cayetano Hernandez ये दोनों भाई ये चाहते हैं इन दोनका पास बहुत सारे पैसे आ जाएं। मतलब बिना काम किये ही इनके पास बहुत सारे पैसे आ जाय जाये। इसके चलते ही बहुत बड़े-बड़े स्कैम इनने उस सहर में करभगतने थे, जहांपे वह लड़की रहती थी। तब उन्होंने एक मैक्सिको के यरवा नाम के गाउं में गए, उन्होंने देखा कि उस गाउं में बहुत ही कम लोग रहते हैं, मतलब पचास के आसपस, और वहां जाकर बोलते हैं, कि वो एक इनका नाम का गौड है, और वो उस गौड के प्रॉफिट हैं, और वो दोने ये कि तुम मेरी पूजा करो, मैं तुम्हे खजाने दूँगा, ट्रेजर्स दूँगा, और मज़े की बात तो ये भी है, कि जहां पर ये गाउं था, उस गाउं के आसपस बहुत सारे पहाड थे, जंगल थे, तो वो ही बोलते था कि तुम मेरी पूजा करो, और मैं तुम्हे इस जंगल पहाडों के अंदर से खाजाना निकाल के दूँगा, तो गाउं के भोले वाले लोग हैं, जाहिर से बात, अगर कोई ऐसे बात बोलेगा, तो उसके जहां से में आही जाएंगे, और वो दौर था 90-60 का, तो अब समझ सकते हैं कि उससे में क्या लोगों का और वो जैसा है ऐसा बोलते थे वो दोनों जो भाई, वो करने लगे, और इनका रिच्वल भी बहुत यजीब होता था, मतलब आप इनका रिच्वल समझ लीजीए, ये लोगों से रिच्वल के तोर पे उनके पैसे लेते थे और उनका सारे रिक्सोसन भी करते थे, और ये गड़वड है, ये दोनों जो हाइप प्रिस्ट हैं, अपने आपको हाइप प्रिस्ट बोलते हैं, कुछ तो गड़वड कर रहे हैं इस गाओ के अंदर, लोगों ऐसा समझना स्टार्ट हो गया था, फिर इन दोनों भाईयों ने एक दिमाग लगाया, इन दोनों ने एक मिलते हैं, तो वो बोलते हैं, कि तुम हमारा ये काम करो, हम तुमें पैसे देंगे, या कुछ भी करेंगे, तो माग दिलना इस चीज के लिए रेडी हो जाती है, अब दोस्तों शुरू होता है इसका मर्डर स्प्री, आगे कहानी मैं बताता हूँ, जब इन दोनों भाईयो को लड़की मिल जाती है, तब वो दोनों भाई इस लड़की को लेके वापस से गाउं चले जाते हैं, और गाउं में जाकर लोगों को ये बताते हैं, कि अभी उसी के तरह एक प्रॉफिट अब गौड है, और गौड ने इसे भेजा है, और उसके इंट्री करवाते हैं एक तो सच में लगने लगा कि वो दो प्रॉफिट अब गौड है, कि गौड ने उसे भेजा है, और वो अपने आपको गौड समझने लगी थी, जब उस लड़की ने गाउंवाला पर पूरा कंट्रोल कर लिया था, तब उसमें से दो फॉलावर ने उसे छोड के जाने की बात करती हूं, वो जाके बाहर में बता देंगे, तो फिर उसने गाउंवालों को इन दो फॉलोवर के बारे मताया, और बोला कि ये दोनों अन्होली हो गये हैं, मतलब कि आप पवित्र हो गये हैं, तो ये गाउंवालों से बोलती है कि इन दोनों को मार दो, और गाउंवालों exactly बिल्कुल ऐसा ही करते हैं घाओं वाले इन दोनों फॉलोवर को लिंच कर देते हैं एकदम मार डालते हैं और इस incident के बाद उस लड़की का जो पागल पंथ हुआ एकदम next table पर जा चुका था अब ये इसको किसी का murder करने और उसे sexually abuse करने में मज़ा रहा था अब इसने ritual के नाम पर human sacrifice माँगने स्टार्ट कर दिया और वह इस ritual को blood ritual बोलती थी ये ज़्यादा तर ऐसा उल्वो के साथ करती थी जो इसके खिलाफ चले आते थे और मारने से पहले उसे brutally मारा आता था उसे जलाया भी जाता था कट के जाते थे body के different parts पर और body को पूरी mutilate कर देते थे लोग और ये काम गाउं के सारे लोग मिल के कर रहे थे ritual के नाम पर जिस बंदे को मारे आता था उस बंदे के body से उसका सारा खून निकाल दिया आता था और ये जो लड़की माग देलना है वो उस खून को पीती थी और उसका जो भाई है वो भी पीता था और जो भी खून बसता था सारे गाउंवाले आपस मिल बाट के पी लेते थे और खून पी के ऐसा उन्हें लगता था कि उनके अंदर एक super natural power आ गया है कि वो एक भगवान बनने वाले है और जब खून पी के complete हो जाता था तो ये लोग उसकी body में उसका heart उसका दिल काट के उसका दिल निकाल लेते थे ऐसा करते करते हैं बहुत time बीद गया फिर time आता है 1963 का मई का महीना होता है तब एक 14 साल का लड़का Sebastian Guerreiro जो ऐसा ही जंगल के तरब घूमने जाता है तब वो देखता है जंगल में गुफा है और उस गुफा में से बहुत सारे लोगों की रोने और चिलाने की अवाज आ रही है तो जो लड़का वो जब जाता है उस गुफा के पास तब वो देखता है कि लोगों को मारा जा रहा है काटा जा रहा है रिच्ओल के नाम पे वो ऐसा देखके जैसा ही देखा वो एक दम उसके पैरो तले से जमीन खिसके गई वो ऐसा देखा और वहां से भागते भागते 25 किलो मिल्टर तक भागा वो और एक टाउन पहुंसता है जिसका नाम विला ग्रान होता है और वहाँ पर एक पुलिस स्टेशन होता है वो हाफते हाफते पुलिस वाला के पहुंसता है और बताता है कि मैंने ये सब देखा है तो पुलिस ने क्या किया कि उसके बातों पर बिलीव नहीं किया उसे लगाए कि ये बच्चे ने नशे कर रखे हैं और वो ऐसा ही बस बोले कि ठीक है भाई ठीक है बच्चे तुम यहां से जाओ हमारे साथ मस्ती करना बंद करो तभी पुलिस स्टेसन में से लुइस मार्टेनेस नाम का ओफिसर उस लड़के को ये बोलता है चलो मैं तुम्हारे गाउं छोड़ दूगा और देख भी लूँगा कि तुमने जो बोला है वो सच भी है या जूट लुइस मार्टेनस नाम का ओफिस वाला उस बच्चे को छोड़ने के लिए गाउं जाता है और गाउं जाते ही दोनों बच्चे और ये पुलिस वाला गाइब हो जाते है एक हपता भी जाता है तब पुलिस वालों को पुलिस स्टेशन में ये लगता है कि हमारा जो कलीक है हपते पर पहले उस बच्चे को छोड़ने किया था और अभी तक वापस नहीं लोटा है तब पुलिस वालों ने इस केस को सेरियसली लेना सुरू किया और पुलिस वालों ने सपोर्ट के लिए आर्मी बुला ली फिर में 31963 को पुलिस और आर्मी की टीम मिलके एक जॉइंड ओपरेशन करती है सीधा पुलिस और आर्मी की टीम वस गवाँ में पहुंसती है और उस लड़की मैकडेलना और उसका भाई ऐलाजार सॉलिस को उसी टाइम गरफतार कर लेती है वो फार्म में थे अपने और एकदम मेर्योना मार के पड़े हुए थे गांजा मार के जिसे लोग गांजा भी बोलते है और पुलिस वालों को ये पता चलता है जो साइंटोस हर्मेंडोस नाम का एक जो स्कैमर रहता है वो पहले ही मार दिया जाता है उसी के कल्ट मेंबर द्वारा जिसका नाम जीजस रूबियो रहता है वहाँ पर पुलिस वालों को सूट आउट करना पड़ता है क्योंकि जो भी वो उस मेंबर थे उस रिच्वल के मतलब जिसको वो फॉलो करते थे अपनी गॉर्डस को उस पुलिस वालों को खिलाफ आ गए और फिर पत्थर बाजी मतलब की जो भी मतलब की पुलिस को चोट पहंजाने की कोसिस की उसके वज ने पुलिस वालों ने ओपन फारी स्टार्ट कर दिया और कुछ लोग मारे भी गए और जब पुलिस वालों ने further investigation किया तब पुलिस वालों को Sebastian Guerrero और Lewis Martinez जो वो पुलिस वाला जिसे वो छोड़ने आया था उनकी last मिल गई ये last उनी के farm पे थी जहां पर ये दोना भाई भाई भाईन रहते थे female seller killer और उसका भाई जब पुलिस वालों ने आगे सर्च किया तब उने और 6 bodies मिली जो कि एकदम कटे फटे हालों तो में थी मगर पुलिस ये प्रूव नहीं कर पाई कि ये 6 लोग अकतल भी इसी लड़की ने किया है तो उसे सजा जो मिली 2 लोग के लिए मिली सबेस्टेन गुरेरो वो जो बच्चा था और वो जो पुलिस वाला लूइस मार्टिन उसके लिए तो दोस्तों आज की यही कहानी थी आसा करतों आपको ये कहानी अच्छी लगी होग अगर अच्छी लगी होग तो इस वीडियो को एक लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बस सेफ रहें बाई